नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज, जिसमें हम परीक्षा वाणी का जो पहला चैप्टर है उसको यहाँ पर पूरा कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने इस सीरीज में सात क्लासेस के अंदर साढ़े तीन सौ प्रश्नों को कवर कर लिया है। अगर आपने उनको नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट के माध्यम से देख सकते हैं। आज हमारी ये इस सीरीज की आठवीं क्लास हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भाभर के तुरंत उत्तर की पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? कल हमने उत्तराखंड के भौगोलिक विभाजन की शुरुआत कर ली थी। हमने तराई क्षेत्र के बारे में बात करी, हमने गंगा के मैदानी भाग के बारे में बात करी, भाबर क्षेत्र के बारे में हमने लास्ट क्वेश्चन हमारा कवर किया था। भाबर के तुरंत उत्तर की जो पहाड़ियां आती हैं उन्हें शिवालिक कहा जाता है, शिवालिक की पहाड़ियां कहा जाता है। इसे ही बाही हिमालय कहा जाता है। ठीक है, तो बाहरी हिमालय और शिवालिक दोनों एक ही नाम है। अगला है, राज्य में शिवालिक श्रेणी की औसत चौड़ाई तथा ऊंचाई कितनी है? तो औसत जो चौड़ाई है 10 से 20 किलोमीटर के है बीच में, और अगर हम औसत ऊंचाई की बात करें 700 से 1200 मीटर की ऊंचाई पर शिवालिक श्रेणियां पाई जाती हैं। क्वेश्चन आता है, किस क्षेत्र के उत्तर में पड़ती है? भाबर के। हिमालय की सबसे नवीन श्रेणी कौन सी है? देखिए जो शिवालिक श्रेणी है, जैसा हमने अभी देखा, इसे बाही हिमालय यानी बाहरी हिमालय भी कहा जाता है, यानी ये हिमालय का सबसे बाहरी भाग है और यह हिमालय की सबसे नई श्रेणियां भी हैं। इसको आपने याद करना है और सबसे नई है, इसीलिए यहां पर हमें जीवाश्म देखने को मिलते हैं। शिवालिक पहाड़ियों को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? तो शिवालिक पहाड़ियों का प्राचीन नाम आपसे पूछा गया है। प्राचीन नाम था इनका मैनाक। क्वेश्चन आता है, आपको विकल्प देगा, इनमें से किन पहाड़ियों को मैनाक पहाड़ियां कहा जाता है? तो आपने शिवालिक पहाड़ियों को टिक करना है। शिवालिक श्रेणियों का उत्तराखंड के कितने जनपदों में विस्तार है? तो आपने नंबर याद करना है, सात जनपदों में इसका फैलाव है। ठीक है, शिवालिक शब्द शिव और अलग शब्दों से मिलकर बना है, इसका अर्थ क्या होता है? तो शिवालिक शब्द का अर्थ होता है शिव की भौहें। ठीक है, और इसका प्राचीन नाम मैनाक पर्वत। हिमालय की किस श्रेणी में जीवाश्म पाया जाता है? तो जीवाश्म कहां पाया जाएगा? हिमालय की सबसे नवीन श्रेणी में, और सबसे नवीन श्रेणी कौन है? शिवालिक है। ठीक है, एक और क्वेश्चन बनता है, शिवालिक क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो आपने याद करना है, इसको नोट डाउन करना है, गर्म और आर्द्र जलवायु यहां पर पाई जाती है। ठीक है, किस हिमालयी श्रेणी में वर्षा काल में सबसे ज्यादा बारिश होती है? इसी में, बाही हिमालय में, जिसे शिवालिक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, शिवालिक श्रेणी और मध्य हिमालय के मध्य में चौरस, समतल और क्षैतिज घाटियों को क्या कहा जाता है? तो भाबर क्षेत्र के उत्तर में आपकी शिवालिक पहाड़ियां पड़ती हैं। शिवालिक के बाद आपका मध्य हिमालय, जिसे लघु हिमालय कहते हैं, वो आपका पड़ता है। लेकिन शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच में हमें चौरस घाटियां, समतल मैदान यहां पर देखने को मिलते हैं और इन घाटियों को, इन मैदानों को पश्चिम की तरफ दून कहा जाता है, जैसे देहरादून, और पूर्व की तरफ इन्हें द्वार कहा जाता है, जैसे हरिद्वार। ठीक है, तो क्वेश्चन कैसे बनता है? क्वेश्चन बनता है शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच में फैली समतल घाटियों को क्या कहते हैं? आप कहेंगे दून या द्वार। ठीक है, राज्य के कुछ भागों में घाटियों की समतल भूमि को क्या कहते हैं? तो इन्हीं समतल भूमि को सैण भी कहा जाता है, जैसे आपका गैरसैंण है, ठीक है, अल्मोड़ा का भीकिया सैण है। इसी प्रकार राज्य के सबसे बड़े और प्रसिद्ध दून देहरादून की चौड़ाई कितनी है? जैसे मैंने कहा कि मध्य हिमालय और शिवालिक के बीच में कई सारे हमें मैदान देखने को मिलते हैं, समतल घाटियां देखने को मिलती हैं। इनको दून कहते हैं और पूर्व की साइड इनको द्वार कहते हैं। कुछ प्रमुख दून हैं हमारे राज्य के अंदर। इन दोनों में जैसे आपका कोठारी दून है, चौखम दून है, पाटली दून है, ऐसे ही आपका देहरादून है। जो देहरादून है आपका, ये सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध दून है। इसकी जो चौड़ाई है यह आपका 24 से 32 किलोमीटर इसकी कुल चौड़ाई है। ठीक है, कुछ जो प्रमुख दून है उनकी लोकेशन आपसे पूछी जाती है, जैसे चौखम दून, ये कहाँ पड़ता है? चौखम दून आपके पौड़ी में पड़ता है। कोठारी दून ये कहाँ है? कोठारी दून भी आपका पौड़ी में पड़ता है। इसी प्रकार पाटली दून और आपका कोटा दून, ये दोनों कहाँ पड़ते हैं? ये दोनों नैनीताल में पड़ते हैं। ठीक है, पाटली और कोटा दून। इसके अलावा एक दो दून और हैं जो आपको याद करना है। एक है आपका हरकी दून, ये कहाँ पड़ता है? ये उत्तरकाशी में पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, राज्य में मध्य हिमालय कितना चौड़ा और ऊंचा है? तो हमने शिवालिक की बात करी, शिवालिक के बाद जो समतल घाटियां मिलती हैं उनकी बात करी, शिवालिक के बाद आपकी कौन सी आती है? मध्य हिमालय। ठीक है, उन्हीं के बीच में तो वो घाटियां थी। तो शिवालिक के बाद है मध्य हिमालय। मध्य हिमालय को लघु हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इसके अलावा इसे हिमाचल के नाम से भी जाना जाता है। दोनों नाम याद करेंगे। राज्य में मध्य हिमालय जो है आपका 70 से 100 किलोमीटर चौड़ा और 1200 से 4500 मीटर की ऊंचाई पर यह क्षेत्र पाया जाता है और 4500 के ऊपर आपका वृहत हिमालय।
पहाड़ों की रानी मसूरी किस श्रेणी में स्थित है? तो मसूरी को पहाड़ों की रानी कहा जाता है। और अगर क्वेश्चन आ जाए पहाड़ों का राजा किसको कहा जाता है, तब आपने चकराता को आंसर करना है। जो मसूरी है आपका, यह लघु हिमालय यानी मध्य हिमालय में ही पड़ता है। मध्य हिमालय की बात करें, उत्तराखंड में नौ जिलों में इसका फैलाव है। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया कि एक तरफ आपकी शिवालिक है और इस तरफ आपका मध्य हिमालय है, इनके बीच में वो घाटियां पड़ रही थी, उनको भी हटा दीजिए। जो शिवालिक है और मध्य हिमालय है, इनके बीच में कौन सी रेखा है उसका नाम पूछा जाता है। तो मध्य हिमालय और शिवालिक के बीच में आपकी मेन बाउंड्री फॉल्ट यानी एमबीएफ आपको देखने को मिलती है। वृहत सीमांत दरार इसको हिंदी में कहा जाता है, इंग्लिश में मेन बाउंड्री फॉल्ट कहते हैं। किस किस के बीच है? शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच में। इसी क्षेत्र में आपकी मसूरी पड़ती है, इसी क्षेत्र में आपका रानीखेत पड़ता है, दूधातोली श्रृंखला जिसे उत्तराखंड का पामीर कहते हैं वो भी इसी क्षेत्र में मध्य हिमालय में पड़ता है। कुमाऊं के अधिकांश ताल किस पर्वत श्रेणी के दक्षिणी ढाल पर स्थित हैं? तो देखिए कुमाऊं के ज्यादातर जो ताल हैं हमें वो मध्य हिमालय में ही देखने को मिलते हैं। ठीक है, प्राचीन ग्रंथों में वृहत हिमालय को क्या कहा गया है? अब हम वृहत हिमालय की बात कर रहे हैं। शिवालिक के बाद फिर से वहीं से चलेंगे, शिवालिक के बाद आपका मध्य हिमालय था जिसे लघु हिमालय कहते हैं, और मध्य हिमालय के बाद आपका वृहत हिमालय आता है। ये क्रम में आपको इनको याद करना है। ठीक है, इन दोनों के बीच में एमबीएफ पाई जा रही थी, मेन बाउंड्री फॉल्ट लघु हिमालय, और वृहत हिमालय के बीच में एमसीटी पाई जाती है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट। ठीक है, प्राचीन ग्रंथों में वृहत हिमालय को हिमाद्री कहा गया है, यानी बर्फ का घर कहा गया है। इसके अलावा वृहत हिमालय को उच्च हिमालय कहा जाता है। इसके अलावा इसे महान हिमालय कहा जाता है। मुख्य हिमालय भी वृहत हिमालय को कहते हैं, इसको याद करेंगे। ठीक है, एक और चीज हमने ऊपर देखा शिवालिक को बाही हिमालय यानी बाहरी हिमालय कहा जा रहा था। अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए आंतरिक हिमालय किसको कहते हैं, तो आप वृहत हिमालय को ही टिक करेंगे। शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार प्रकार के कोणधारी वन किस श्रेणी में पाए जाते हैं? तो शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार प्रकार के जो कोणधारी वन हैं आपके, वो मध्य हिमालय यानी लघु हिमालय में हमको देखने को मिलते हैं। मध्य हिमालय के अंतर्गत चमोली, पौड़ी और अल्मोड़ा जिलों में फैला दूधातोली श्रृंखला को क्या कहा जाता है? देखिए दूधातोली श्रृंखला किन किन जनपदों में फैला हुआ है? चमोली, पौड़ी और अल्मोड़ा। ठीक है, इसे उत्तराखंड का पामीर कहा जाता है। दूधातोली श्रृंखला की बात करें तो यह किस हिमालय की श्रेणी में है? तो इसको याद करना, दूधातोली श्रृंखला आपके मध्य हिमालय में पड़ता है। ठीक है, यहां से कितनी नदियां निकलती हैं? यहां से टोटल पांच नदियां निकलती हैं। क्वेश्चन बनता है, दूधातोली श्रृंखला से कौन सी पांच नदियां निकलती हैं? तो पश्चिमी रामगंगा, आटागाड़, बूनो और दोनों नयार नदियां, पूर्वी नयार और पश्चिमी नयार, वो यहां से निकलती हैं। ठीक है, जो राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी है गैरसैंण, वो इसी दूधातोली श्रृंखला में पड़ता है। नेक्स्ट है, गैरसैंण स्थित है तो कहां स्थित है? दूधातोली श्रृंखला के नजदीक स्थित है। राज्य के अधिकांश ऊंची पर्वत चोटियां कहां स्थित हैं? तो राज्य में ऊंची ऊंची पर्वत चोटियां भी हमको देखने को मिलती हैं। अधिकांश ऊंची पर्वत चोटियां आपको वृहत हिमालय या उच्च हिमालय में देखने को मिलेंगी। वह शिखर कौन सा है जो शिवधाम के रूप में प्रतिष्ठित है और अलग-अलग दिशाओं से अलग-अलग रूपों में दिखता है? तो कौन सा शिखर है, पर्वत शिखर है जो शिवधाम के रूप में जाना जाता है और अलग-अलग दिशा से यानी हर दिशा से अलग आकार में दिखता है? यह है आपका त्रिशूल शिखर। कहां पड़ता है? चमोली में पड़ता है। सर्वाधिक ऊंचाइयां वाली चार चोटियां कौन सी हैं? तो उत्तराखंड की टॉप चार ऊंची चोटियां कौन-कौन सी हैं? सबसे पहले आती है नंदा देवी पश्चिमी, 7817 मीटर इसकी कुल ऊंचाई है। नंबर दो पर है कामेट शिखर या कामेट पर्वत, सतहत्तर छप्पन मीटर। फिर आपका नंदा देवी पूर्वी है चौहत्तर चौंतीस मीटर और फिर आपका माणा आता है बहत्तर बहत्तर मीटर। इनकी ये जो ऊंचाई है नंबर सहित आपसे पूछा जाता है। जो नंदा देवी पश्चिमी है यह आपके चमोली में पड़ती है। कामेट शिखर है जो आपका, ये भी चमोली में पड़ता है। नंदा देवी पूर्वी आपके चमोली और पिथौरागढ़ दोनों में इसका फैलाव है। माणा फिर वापस आपके चमोली में पड़ता है। ठीक है, तो ये उत्तराखंड की टॉप चार पर्वत चोटियां। जो उत्तराखंड की सर्वोच्च शिखर है नंदा देवी पश्चिमी, इसको लेकर एक क्वेश्चन और आता है कि यह किस हिमालय श्रेणी में है। तो जैसा मैंने आपको कहा ज्यादातर ऊंची चोटियां वृहत हिमालय में है, तो यह वृहत हिमालय का सर्वोच्च शिखर है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन आता है, नंदा देवी पश्चिमी जो पर्वत शिखर है इसका सबसे पहले आरोहण किसके द्वारा किया गया, प्रयास किसने किया और सफल आरोहण किसने किया? दो व्यक्तियों के नाम हैं। पहली बार जो इसको आरोहण करने का प्रयास किया गया वो 1905 में टी जी लॉन्गस्टॉफ के द्वारा किया गया, लेकिन जो सफलता मिली चढ़ने में इसे वो 1936 में मिली जब इस पर टिलमैन और ओडेल के द्वारा यहां पर चढ़ाई करी गई। ठीक है, राज्य में अधिकांश ऊंचाई वाली चोटियां किस जिले में हैं? तो राज्य में सर्वाधिक ऊंचाई वाली अधिकांश चोटियां हमारे चमोली जनपद में हैं। सबसे ऊंची चोटी चमोली में है, कामेट पर्वत चमोली में है, नंबर चार पर भी चमोली में है। जो नंबर तीन पर आती है नंदा देवी पूर्वी, ये भी चमोली प्लस पिथौरागढ़ है। ठीक है, तो ज्यादातर ऊंची चोटियां अगर क्षेत्र पूछेगा तो वृहत हिमालय और जनपद पूछेगा तो चमोली।
फूलों की घाटी स्थित है। फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? जैसे रानीखेत, मसूरी मध्य हिमालय में पड़ते हैं, उसी प्रकार फूलों की घाटी वृहत हिमालय में पड़ती है। ठीक है, वृहत हिमालयी क्षेत्र के मूल निवासियों को क्या कहते हैं या यहाँ के मूल निवासी कौन है? तो वृहत हिमालय के जो मूल निवासी हैं वो भोटिया जनजाति को माना जाता है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मैंने आपको कहा वृहत हिमालय को महान हिमालय भी कहते हैं या महाहिमालय भी कहते हैं। क्वेश्चन आएगा महाहिमालय की या वृहत हिमालय की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन है? तो सर्वाधिक जनसंख्या वृहत हिमालय में किसकी होगी? जो यहाँ के मूल निवासी हैं यानी भोटियाओं की होगी। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन आएगा कुमाऊं में सर्वाधिक जनजाति किसकी है, तब आप कहेंगे थारू जनजाति कुमाऊं में सबसे ज्यादा है। उत्तराखंड में भी सबसे ज्यादा थारू है। गढ़वाल में पूछेगा तो जौनसारी है, लेकिन वृहत हिमालय में, महान हिमालय में पूछेगा तो भूटिया जनजाति सर्वाधिक है। उच्च हिमालयी क्षेत्र के विशाल हिमनद किस युग के हैं? तो हमारे जो ज्यादातर ग्लेशियर्स हमको मिलते हैं वो महान हिमालय में ही देखने को मिलते हैं। राज्य के जो ग्लेशियर्स हैं यह प्लाइस्टोसीन युग के माने जाते हैं। क्वेश्चन आता है राज्य के ग्लेशियरों का निर्माण किस युग में हुआ, तो प्लाइस्टोसीन युग भी इसको कहा गया है और प्लाइसोटोसीन युग भी इसको कहते हैं। ठीक है, ग्रीष्म ऋतु को उत्तराखंड में क्या कहते हैं? तो ग्रीष्म ऋतु को राज्य में रूड़ी या खरसाऊ नाम से जाना जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बन सकता है। ठीक है, इसी प्रकार वर्षा ऋतु को क्या कहते हैं? वर्षा ऋतु को बसकाल या चौमासा कहा जाता है। और अगर हम शीत ऋतु की बात करें तो शीत ऋतु को शूंद भी कहते हैं और सा को साइलेंट कर यूंद भी कहते हैं, दोनों याद करना। ठीक है, ग्रीष्म ऋतु में समानतः यहां पर पाई जाती है। तो ग्रीष्म ऋतु में राज्य में किस प्रकार की दशाएं पाई जाती हैं? उष्णकटिबंधीय दशाएं पाई जाती हैं। वर्षा ऋतु में सर्वाधिक वर्षा किस हिमालयी क्षेत्र में होती है? तो अभी हमने ऊपर देखा था कि जो शिवालिक है, जिसे बाही हिमालय भी कहते हैं, मैनाक पर्वत भी कहते हैं, यहीं पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा कहाँ होगी? वृहत हिमालय में। शिवालिक हिमालय का वह कौन सा स्थान है जहां वर्षा ऋतु में समानतः सबसे ज्यादा वर्षा होती है? तो सबसे ज्यादा तो शिवालिक में होती है। शिवालिक के किस जगह पर होती है ज्यादा वर्षा? वो टिहरी के नरेंद्र नगर को माना जाता है, इसीलिए नरेंद्र नगर को उत्तराखंड का चेरापूंजी कहते हैं। ठीक है, वर्षा ऋतु में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? सबसे ज्यादा तो हमने देख लिया, सबसे कम वर्षा वृहत हिमालय में, उच्च हिमालय, महाहिमालय में होती है। ठीक है, राज्य में औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? राज्य में औसतन वर्षा कितनी होती है? राज्य में औसतन 150 से 200 सेंटीमीटर बीच में वर्षाएं होती हैं। ठीक है, शिवालिक क्षेत्र में 200 सेंटीमीटर से भी ज्यादा वर्षा हो जाती है। नेक्स्ट है, राज्य में दक्षिण से उत्तर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा में क्या प्रभाव पड़ेगा?
तो देखिए राज्य के अंदर दक्षिण से अगर आप उत्तर की ओर चलते हैं तो वर्षा की मात्रा घट जाती है, ठीक है। और इसी प्रकार अगर आप पूर्व से पश्चिम की ओर चलेंगे तो भी वर्षा की मात्रा घट जाती है। यानी दक्षिण की साइड ज्यादा बारिश होगी, जैसे जैसे आप ऊपर चलेंगे वर्षा वहां पर कम होती रहेगी। इसी प्रकार पूर्व की साइड ज्यादा बारिश होगी, जैसे जैसे आप पश्चिम की साइड आएंगे वर्षा कम होती जाएगी। ये क्वेश्चन पेपर में बना था। सर्वाधिक तापमान वाला क्षेत्र कौन सा है? तो वर्षा हमने देख लिया, अब पूछ रहा है सबसे ज्यादा टेम्परेचर वाला क्षेत्र। शिवालिक से लेकर के तराई का जो इलाका है यहां पर सबसे ज्यादा तापमान रहता है, ज्यादा शिवालिक में, तराई में यहां पर रहता है, ठीक है। राज्य में अधिकतम तापमान किस स्थान पर दर्ज किया गया था? इसको याद नहीं करना है, इसको नहीं पूछा जाता है, नंबर भी सही नहीं है। सबसे ज्यादा टेम्परेचर जो माना गया है, जैसे सबसे ज्यादा बारिश नरेंद्र नगर में मानी जाती है, वैसे ही सबसे ज्यादा टेम्परेचर पंतनगर को माना जाता है, ठीक है। सबसे कम तापमान वाला क्षेत्र आपका वृहत हिमालय पड़ता है, ठीक है। राज्य का सबसे ठंडा महीना कौन सा है? यह क्वेश्चन भी बनता है, सबसे ठंडा महीना तो वो जनवरी है। सबसे गर्म महीने की बात करेगा तो आपने जून को टिक कर देना है। दिसंबर जनवरी में विंटर लाइन नामक प्राकृतिक घटना भारत में कहां होती है? तो विंटर लाइन घटना ये क्वेश्चन पेपर में आया था कि किस जगह पर होती है, ये आपको मसूरी में देखने को मिलता है, और किस समय, दिसंबर जनवरी के समय में, ठीक है, सूर्यास्त के समय में। नेक्स्ट है, मसूरी के अलावा विंटर लाइन नामक घटना कहां होती है? तो उत्तराखंड में मसूरी में होती है और इसके अलावा स्विट्जरलैंड में होती है। चमोली और तिब्बत के बीच में प्रमुख दर्रे या खाल हैं। तो देखिए दर्रों को खाल भी कहते हैं, पास भी कहते हैं, धूरा भी कहते हैं, इनके कई सारे नाम हैं। चमोली और तिब्बत के बीच में कौन-कौन से दर्रे पड़ते हैं? यहां पर आपका नीति दर्रा, किंगरी बिंगरी दर्रा, माणा दर्रा, बालचा, सलशल दर्रा, भ्यूंडार, चोरहोती, लमलंग और घाटरलिया, ये सारे दर्रे किस किस के बीच हैं? चमोली और तिब्बत के बीच में। इसी प्रकार पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच में कौन-कौन से दर्रे हैं? तो लिपुलेख, कुंजी, दारमा, नवीधुरा, मानस्य लंपिया, ऊंटा जयंती और लेबी दर्रा। तो ये दर्रे चमोली तिब्बत के बीच में, ये आपके पिथौरागढ़ तिब्बत के बीच में। इसी प्रकार उत्तरकाशी और तिब्बत की बात करें, इनके बीच में है आपका थांगला, मुलिंगला, नेलंग और सांग चोकला। सबसे इंपॉर्टेंट आपने जो इसमें याद करना है वो थांगला वाले को याद करना है, क्योंकि राज्य में सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है, तो वो आपका थांगला हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, चमोली और पिथौरागढ़ के बीच में कौन सा दर्रा है? अभी तो हमने इंटरनेशनल दर्रे देख लिए हमारे, जो तिब्बत के साथ लग रहे थे, चमोली का, पिथौरागढ़ का और उत्तरकाशी का। चमोली और पिथौरागढ़ के बीच में आपका लातू धूरा है, टोपी ढूंगा है, मारच्योक दर्रा है और बारा होती है, ठीक है।
इसी प्रकार उत्तरकाशी और हिमाचल के बीच में आपका कौन सा दर्रा पड़ता है? श्रृंगकंठ दर्रा। यह क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था कि उत्तराखंड और हिमाचल को आपस में जोड़ने वाले दर्रे का नाम क्या है? तो इस दर्रे का नाम है श्रृंगकंठ दर्रा। यह हिमाचल को उत्तरकाशी से जोड़ता है, यानी उत्तराखंड से जोड़ता है। पिथौरागढ़ और चंपावत के बीच में कौन सा दर्रा है? तो पिथौरागढ़ और चंपावत इनके बीच में आपका लास्पा दर्रा देखने को मिलता है। ठीक है, पिथौरागढ़ और बागेश्वर के बीच में कौन सा दर्रा है? यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा परीक्षा की दृष्टि से। यह दर्रा आपका बागेश्वर और पिथौरागढ़ के बीच में है, जिसका नाम है ट्रेल पास। विलियम ट्रेल के द्वारा इसकी खोज करी गई कहा जाता है। मलक सिंह बूढ़ा की मदद से विलियम ट्रेल ने इसे खोजा था, उसी के नाम पर इसका नाम ट्रेल पास रखा गया। 1830 में इसकी खोज मानी जाती है। यह किन किन जनपदों को जोड़ता है? बागेश्वर और पिथौरागढ़। बागेश्वर और चमोली के बीच में कौन सा दर्रा है? तो दो हमारे जो जिले हैं, बागेश्वर और चमोली, दोनों के बीच में, दोनों में एक एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। बागेश्वर में कौसानी और चमोली के अंदर फूलों की घाटी। तो दोनों को आप एक सुंदर पर्यटन स्थल के तौर पर याद कर सकते हैं और दोनों के बीच में है आपका सुंदर डुंगा दर्रा। उत्तरकाशी और चमोली के बीच कौन सा दर्रा है? तो हमारे जो दो सबसे बड़े जिले हैं इनके बीच में है कालंदी दर्रा। ठीक है, दारमा और ब्यास घाटी के बीच में कौन सा दर्रा स्थित है? देखिए, हमने ऊपर देखा थांगला दर्रा जो उत्तराखंड का सबसे ऊंचा दर्रा है। थांगला दर्रे के बाद राज्य का दूसरा सबसे ऊंचा जो दर्रा है वो सिनला दर्रा है। यह आपके पिथौरागढ़ में है। पिथौरागढ़ की दारमा घाटी और ब्यास घाटी को जोड़ने का काम करता है। और ये वाला क्वेश्चन कि दारमा और ब्यास घाटी को कौन सा दर्रा जोड़ता है, दो से तीन बार पेपर में आ चुका है। ठीक है, तो सिनला को याद करना है, इसके साथ इस वाले फैक्ट को भी याद करना है कि ये राज्य का दूसरा सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा है। ठीक है, मानसरोवर यात्रा के लिए वर्तमान में किस दर्रे का प्रयोग किया जाता है? तो मानसरोवर यात्रा के लिए वर्तमान में लिपुलेख दर्रे का इस्तेमाल होता है। सीधा सा क्वेश्चन आता है, मानसरोवर यात्रा किस दर्रे से होकर जाती है? लिपुलेख दर्रा। कुंवारी पास कहाँ स्थित है? तो पास भी कहते हैं दर्रों को, तो कुंवारी दर्रा आपके चमोली में औली के नजदीक स्थित है। किन दर्रों के सम्मिलित रूप को तीन धूरा कहा जाता है? तो आपका ऊंटा, जयंती और किंगरी बिंगरी, इन तीनों को मिलाकर सम्मिलित रूप से तीन धूरा कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है। ऊपर हमने देखा कि सिनला दर्रा था जो ब्यास घाटी और दारमा घाटी को आपस में जोड़ रहा था। दारमा घाटी को लस्सर घाटी से कौन सा दर्रा जोड़ता है? यह क्वेश्चन अगर आ जाए तो एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दर्रा है गंगाजल दर्रा। यह दारमा को लस्सर घाटी से जोड़ता है। एक और, दारमा को कुनथी घाटी से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तब आपने आंसर याद करना है नामा दर्रा। ये घाटियां और ये दोनों दर्रे आपके पिथौरागढ़ में ही पड़ते हैं। ठीक है, इनको आपने याद करना है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने उत्तराखंड संक्षिप्त अवलोकन के 50 और क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर किया और अब हमारे जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं 400 क्वेश्चंस हम यहाँ पर कवर कर चुके हैं। इसी प्रकार हम पूरे उत्तराखंड का जो परीक्षावाणी का संक्षिप्त अवलोकन है उसको यहाँ पर कवर करेंगे और सिर्फ क्वेश्चन आंसर में नहीं, जैसे हम हमारी हर सीरीज में करते हैं, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ इनको कवर करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.